Hello friends, this is Opender Singh, welcome to my YouTube channel real time Opender Singh. प्रिय साथियों, आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे, यदि आप हरियाणा से अपना b.ed का कोर्स करना चाहते हैं तो आप लोगों की जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कि आप लोगों के कितने परसेंट मार्क्स होने चाहिए ताकि आप हरियाणा में जो b.ed का कोर्स है उसको कर सकें। बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन होता है कि सर हरियाणा से b.ed करने के लिए क्या कोई एंट्रेंस एग्जाम होता है या फिर हरियाणा में डायरेक्ट b.ed में एडमिशन्स होता है। तो साथियों, आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे आप लोगों के साथ। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि भविष्य में कोई भी नई या पुरानी अपडेट आती है तो आप लोगों को उसकी इन्फॉर्मेशन तुरंत प्रभाव से मिल सके और आप इसका कंटिन्यू लाभ उठा सकें। साथियों, हम बात करें हैं कि b.ed के अंदर जो एलिजिबिलिटी होती है, यानी कि b.ed के अंदर एडमिशन लेने के लिए आपके पास क्या कुछ कंडीशंस होनी चाहिए ताकि आप हरियाणा के अंदर b.ed के कोर्स में एडमिशन ले सकें। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा, बहुत सारे स्टेट हैं जहां एंट्रेंस एग्जाम के माध्यम से एडमिशन्स होते हैं, बट हरियाणा एक ऐसा प्रदेश है जहां एंट्रेंस एग्जाम यानी कि पीटीटी का एग्ज़ाम नहीं होता है। हमारे यहाँ डायरेक्ट एडमिशन होते हैं। आप लोगों के पास ग्रेजुएशन पास आउट होना चाहिए और ग्रेजुएशन में एक मिनिमम जो परसेंटेज रखा गया है पचास परसेंट मार्क्स होने अति आवश्यक हैं। यदि आपके पास ये क्राइटेरिया है तो आप हरियाणा के अंदर b.ed के कोर्स के लिए एलिजिबल हैं। अब बात करेंगे साथियों कि भाई आप लोगों को क्या कुछ परसेंटेज होनी चाहिए और जो यूनिवर्सिटियां हैं उसके द्वारा क्या कुछ नोटिफिकेशन जारी की गई है। साथियों, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, यहाँ आप देख पाओगे बिल्कुल बारीकी से eligibility condition of admission to B.Ed two year programme, यानी कि जो b.ed का दो साल का प्रोग्राम होता है उसके अंदर आप लोगों के पास क्या कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए कि आप एडमिशन्स ले सकें। यहाँ आप देखोगे सबसे पहले eligibility conditions for admission B.Ed two year programme course as per NCTE norms is as under, यानी कि जो एनसीटी के द्वारा जो नॉर्म्स जारी किए गए हैं उन नॉर्म्स के अनुसार आपके पास जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए उसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। यहाँ बताया गया है candidate with a latest पचास percent marks forty seven point forty seven point five percentage in case of S C S T blind या फिर जो भी फिजिकल हैंडीकैप बच्चे हैं उनके यदि forty seven point five percentage marks हैं तो भी उन बच्चों का एडमिशन हो सकता है। बट साथियों, यहाँ जो एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप के जो बच्चे हैं, यहाँ एक कंडीशन लगाई गई है गवर्नमेंट के द्वारा कि ये केवल और केवल हरियाणा के बच्चों को लाभ मिल सकता है जो कि परसेंटेज के अंदर छूट दी गई है। यदि आप अदर स्टेट के बच्चे हैं और आप हरियाणा से b.ed का कोर्स करना चाहते हैं तो आपके ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों में से किसी भी एक कोर्स के अंदर पचास परसेंट मार्क्स होने अति आवश्यक हैं।
यदि आपके 50% मार्क्स नहीं हैं तो आप यहाँ एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं रह पाएंगे। एस सी एस टी के जो बच्चे हैं उनको 47.5 परसेंटेज के साथ एडमिशन हो सकता है, बट उन लोगों के लिए एक कंडीशन है कि आप लोग हरियाणा के ही निवासी होने चाहिए। यदि बाहर का कोई बच्चा है, एस सी एस टी का है या फिजिकल हैंडीकैप है, तो उसको इसका लाभ नहीं दिया जाएगा। उस बच्चे के भी 50% मार्क्स होने चाहिए यदि वो एडमिशन लेना चाहता है तो। ये एडमिशन्स के लिए आपके पास बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन की डिग्री हो या फिर आपके पास मास्टर डिग्री हो यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन, आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में से कोई भी एक डिग्री प्राप्त कर रखी हो और आप लोग के 50% मार्क्स होने चाहिए। चाहे ग्रेजुएशन में आपके कम बन रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में 50 हैं, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में 50 से कम परसेंटेज और ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स हैं, तो भी आप एडमिशन के लिए एलिजिबल रहेंगे। इसी के साथ यहाँ बताया गया है कि जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, यहाँ आप देख पाओगे जो इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट हैं उन स्टूडेंट्स को भी b.ed में एडमिशन मिल सकता है। बाकायदा उन बच्चों के पास साइंस और मैथमेटिक्स के साथ उन्होंने अपना जो बीटेक का कोर्स किया होना चाहिए। और जो जनरल कैटेगरी के बच्चे रहेंगे, ओबीसी कैटेगरी के बच्चे रहेंगे, उन बच्चों को 55% मार्क्स, और यदि कोई बच्चा एस सी एस टी या फिर ब्लाइंड कैंडिडेट है, फिजिकल हैंडीकैप है, तो 52.25 परसेंटेज के साथ आपका एडमिशन यहाँ हो सकता है। बट इसमें भी कंडीशन यही है कि कैंडिडेट जो भी है वो हरियाणा प्रदेश का होना चाहिए। यदि आप किसी दूसरे राज्य के स्टूडेंट हैं तो आप बीटेक के माध्यम से करना चाहते हैं तो 55% और पीजी या यूजी यानी कि बीए बीएससी बीकॉम पास किए हुए बच्चों को 50% और बीटेक पास किए हुए बच्चों को 55% के साथ यहाँ एडमिशन दिया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, <clears throat> नीचे नोट के अंदर इन्होंने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और इन इंफॉर्मेशन दे रखी है आप लोगों के लिए। यहाँ इन लोगों की तरफ से बताया गया है कि यदि किसी बच्चे के 49.5 परसेंटेज मार्क्स बनते हैं, फॉर एग्जांपल हम बात करें ग्रेजुएशन में किसी बच्चे के 49.5 परसेंटेज मार्क्स बनते हैं, तो हम उसको एक मैथमेटिक्स की भाषा में राउंड फिगर में 50% मार्क्स मान लिए जाते हैं। बट यहाँ ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ कहा गया है कि above will not be rounded off to 50%, यानी कि 49.5% वाले बच्चे के 50% मार्क्स नहीं माने जाएंगे, उसके 49.5% मार्क्स से माने जाएंगे और वो b.ed एडमिशन्स के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा। तो साथियों, ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि आप लोगों तक पहुंचानी अति आवश्यक थी। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी लेके अपने पास रख सकते हो ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो, या किसी अपने यार दोस्त के साथ आपको डिस्कशन करना है तो वो भी आप इसको लेके कर सके। यदि आपके 50% नंबर हैं आप बेहिचक होकर <clears throat> हरियाणा से अपना जो b.ed का कोर्स है उसको कर सकते हैं। अब बहुत सारे बच्चों के साथ परेशानी आती है कि वो अदर स्टेट के बच्चे होते हैं और उन बच्चों को ये नहीं पता चल पाता है कि हम कहाँ एडमिशन लें, एडमिशन लें तो किसके पास एडमिशन लें और किस प्रकार से कौन हमारा मार्गदर्शन करेगा ताकि हम अपना b.ed का या डीएलएड का कोर्स कर सकें। तो साथियों, यदि आप हरियाणा से अपना डीएलएड का कोर्स करना चाहते हैं या अपना b.ed का कोर्स करना चाहते हैं, डी फार्मा का कोर्स करना चाहते हैं, डीपीएड और b.ped का कोर्स करना चाहते हैं, यानी कि हमारे यहाँ जितने भी ये एडमिशन स्क्रीन पर मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ कोर्सेज के जो नाम है डीएलएड, b.ed, डीपीएड, b.ped और डी फार्मेसी, सभी के जो एडमिशन्स हैं वो एडमिशन होते हैं डायरेक्ट, यानी कि आपका कोई भी इंट्रेंस एग्जाम किसी भी प्रकार का नहीं होता है, डायरेक्ट एडमिशन होते हैं। जो परसेंटेज का क्राइटेरिया है उसको आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। हरियाणा प्रदेश में आप लोगों का एडमिशन करवाने का हम कार्य करेंगे। नीचे हमने हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया है जिसके ऊपर कॉल और व्हाट्सएप की दोनों की सुविधाएं उपलब्ध हैं। आप इस मोबाइल नंबर को अपने फ़ोन के अंदर उपेंद्र सर के नाम से सेव कर सकते हैं ताकि भविष्य में हरियाणा से संबंधित कोई भी आपको यदि कोर्स करना हो या आप लोगों के साथ किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप उस समस्या का हल करवा सकें। उसके बारे में जो भी जानकारी हमारे पास रहेगी हम आप लोगों को उसकी इन्फॉर्मेशन देंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम एक b.ed से संबंधित नए टॉपिक को कवर करेंगे कि जो आप लोगों की गवर्नमेंट फीस होती है वो क्या रहेगी और हरियाणा से b.ed करने के क्या कुछ फ़ायदे आपको हो सकते हैं।